हेलो साथियों, जय हिंद। आज बात करूंगा साथियों एएनएम के जो एग्ज़ाम है उसके जो है फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट दोनों की शिफ्ट में जो है काफ़ी क्वेश्चन आप सभी को जो है थोड़े टफ लेवल के देखने को मिले हैं। आज काफ़ी बच्चों ने मैसेजेस किया है और आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूँगा कि पेपर का लेवल तो बहुत टफ बताया जा रहा है, क्योंकि अब जैसे जैसे साथियों दिन होते चलेंगे वैसे वैसे पेपर का जो लेवल थोड़ा हार्ड आता चलेगा, ठीक है। तो आप बने रहिएगा, हम पूरे दिन का अपडेट आपको साथियों शिफ्ट के अकॉर्डिंग बताए थे। कल मॉर्निंग में मैंने आपको बताया था कि कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे, बच्चों ने बताया था, ये सारे क्वेश्चन उन्हीं के हैं। अब मैं बात करूंगा साथियों की ये देखिए, ये फर्स्ट शिफ्ट का मार्क जो है बच्चों ने जो है पच्चीस पच्चीस सौ से तीन हज़ार बच्चों ने कमेंट्स किया है कि उनके जो मार्क्स है कम से कम 82% ऐसे बच्चे हैं जो 55 से भी कम स्कोर उन्होंने गेन किया है। 55 से कम मतलब जो है 40 मान लीजिए, 42 मान लीजिए, 45 मान लीजिए, किसी किसी 30 और 20 भी नंबर आ रहे हैं। अगर आपने नहीं पढ़ा है तो 20-30 नंबर आपके आ जा रहे हैं। अब साथियों ये देखिएगा, साठ, पचपन से साठ सात परसेंट ही स्टूडेंट है, पैंसठ से साठ से पैंसठ चार परसेंट ही है, और पैंसठ से सत्तर में तो दो परसेंट है, और सत्तर प्लस सिर्फ पाँच परसेंट ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने स्कोर गेन किया। ये फर्स्ट शिफ्ट का आज का ANALYSIS है। साथ साथियों ये पूरा लाइव है, मैं अपने पेज पर ही डालता हूँ ताकि बच्चे वहाँ पर कमेंट्स करें। अभी हज़ारों संख्या में साथियों बच्चे मैसेजेस कमेंट्स करते हैं, और काफ़ी बच्चे जो है जिन्हें पता नहीं है कि समाधान स्टडी को आपको फॉलो करना है तो समाधान स्टडी को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। आपको बहुत बेहतर जानकारी इसके थ्रू प्रोवाइडेड हम लोग करते हैं। तो ये देखिए, मान लीजिए बहुत टफ ही लेवल का पेपर ऐसा सब साबित होता है। जैसे ये परसेंटेज दिख रहा है ना आपको पाँच परसेंट, तो तीन हज़ार स्टूडेंट का आप पाँच परसेंट निकालेंगे तो साथियों मान लीजिए दस से बारह स्टूडेंट ही ऐसे हैं जो सत्तर प्लस जा पाए। और काफ़ी बच्चे मुझे कमेंट्स करते हैं कि सर इतना नहीं हो सकता, ये ऑथेंटिक जानकारी है जो आपको प्रोवाइड करते हैं। उसी प्रकार मैं बात करूँगा साथियों सेकेंड शिफ्ट का, मैंने डाला था पाँच घंटे पहले ही ये अपने कम्युनिटी पर, जिसमें से देखिए बात करेंगे पचास से लेकर पचपन जो है मार्क्स तक काफ़ी ज़्यादा संख्या में स्टूडेंट है, सेवेंटी सेवन परसेंट, ठीक है। कितने भाई साहब, सेवेंटी, मतलब किसी के इक्यावन है, बावन है, तिरपन है, चौवन है, पचपन है, इतने ही मार्क्स बच्चों के आ रहे हैं। और फिर से पाँच से साठ परसेंट ऐसे स्टूडेंट है जो सत्तर प्लस स्कोर गेन करें, साठ प्लस स्कोर कर रहे। तो देखिए आपके एवरेज मार्क्स है ना साथियों, पचास से लेकर पचपन और अंठावन मान लीजिए ये एवरेज मार्क्स है बच्चों के जो आ रहे हैं आपके दोनों शिफ्ट के एग्ज़ाम के लिए। अब बात करते साथियों एग्ज़ाम में वही चीज़ आ रही है जो प्रॉपर आपको पढ़ाया जा रहा है, प्रॉपर आपको दिया जा रहा था।
ठीक है, सिलेबस जो आपको पूछा गया सिलेबस के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन आ रहे हैं। करंट अफेयर मैंने पढ़ा दिया आप लोगों को, काफ़ी बच्चे बोल रहे थे सर खेल से रिलेटेड करंट अफेयर पूछे जा रहा है, MP से क्वेश्चन आ रहे हैं और इंडियन जीके से क्वेश्चन आ रहे हैं, वो सारा कुछ आपको रेगुलर करवा रहे हैं। हम लोग पेपर के लेवल को देखते हुए वैसे ही क्वेश्चन एग्जाम में जो आ रहे हैं वैसे ही क्वेश्चन आपको करवा रहे हैं। आपके कितने मार्क्स आए हैं वो ज़रूर से नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, क्योंकि ऑल ओवर साथियों पेपर ख़त्म होने के बाद हम पूरा जो है जितने बच्चे कमेंट्स कर रहे हैं सभी का एनालिसिस करने के बाद एक फुल जो है साथियों कट ऑफ बनाएंगे और हमारा आज तक का कट ऑफ सबसे सटीक रहा है, क्योंकि काफ़ी बच्चे बोल देंगे सर 40 मार्क्स पर सिलेक्शन होगा और बच्चों को क्या कर देते हैं, मोटिवेट कर देते हैं। जब रिजल्ट आता है तो हमारे पास कमेंट्स आते हैं कि सर उन्होंने तो ऐसा बोला था 40 में सिलेक्शन हो जाएगा। नहीं साथियों, ऑथेंटिक जानकारी सुनिएगा, चाहे थोड़ी देर के लिए बुरा लगे पर हमें आस नहीं रहती उस चीज़ की, ये आप लोग को निश्चित ध्यान रखना। तो कल जिनका भी एग्ज़ाम हो थोड़ा साथियों बेस्ट करके आइएगा, ऑल द बेस्ट साथियों, आप अपना बेस्ट ही दीजिएगा। पेपर का लेवल जितना भी टफ हो तो जैसा ही टफ होगा तो आपके नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ जाएंगे, ठीक है। जैसे कि पेपर का लेवल टफ होगा तो आपके पाँच छः तीन दो ऐसे मार्क्स बढ़ जाते हैं। तो ये साथियों आज का रिव्यू है, जो है वही पुराने जो मैंने चीज़ें आपको बताया है कि सिलेबस के अकॉर्डिंग आ रहा है, जनन है, जो है करंट अफेयर है आपका, जो है वही चीज़ एरर है, एरर ज़्यादा आया था, कमेंट्स आया था मुझे कि एरर से रिलेटेड एरर, एरर के क्वेश्चन क्या होते हैं, आपको सेंटेंस दे दिएगा इतना बड़ा और यहाँ पर बोलेगा इनमें से कौन सा एरर है वह निकाल के छाट कर अलग करना है, ठीक है। तो साथियों मिलूँगा कल मॉर्निंग के लिए, आप सभी के लिए कल क्लास को तैयार करते हैं, फिर मैं मॉर्निंग में आपके साथ लाइव मिलूँगा। धन्यवाद।